Good evening students, welcome to Ojaank IAS Academy. आप सभी हर एक बैच में मुझसे पूछ रहे थे सर joshimath joshimath joshimath, तो मैंने सोचा कि आज हमारा जो करंट मैपिंग का टॉपिक होना चाहिए वो joshimath ही होना चाहिए, ताकि हर एक बैच में जो बच्चा मुझसे कुछ जानना चाहता है कि सर ये कैसे हुआ है, क्या हुआ है, क्या चल रहा है वहाँ पर, क्या होना चाहिए, तरह तरह के तमाम क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ रहे हैं उन सबको हम यहाँ पर रिजॉल्व करते हुए चलेंगे। Okay, so very good evening all of you. Right, हाँ, आप सभी लोग जो हैं इसको न्यूज़ में देख रहे हैं। तो काफ़ी सारे बच्चों ने मुझसे पूछा, खासतौर से ऑप्शनल के बच्चों ने मुझसे पूछा सर ये joshimath में क्या चल रहा है। तो मैंने कहा एक सेशन करूंगा, डेडिकेटेड सेशन करूंगा आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को पूरी डिटेल में इन डेप्थ जानकारी इसके बारे में दी जा सके कि क्या हो रहा है वहाँ पर, क्यों हो रहा है, क्या स्थितियाँ वहाँ की हैं, उन सब के बारे में डिस्कशन हम करेंगे। तो आज का ये सेशन हमारा इसी के लिए डेडिकेटेड है। Okay okay, very good afternoon, very good evening all of you. चलिए तो स्टार्ट करते हैं। अगर हम न्यूज़ की बात करें, कंटेक्स्ट की बात करें, तो देखिए द हिंदू में 8 जनवरी को न्यूज़ आई थी, joshimath declared landslide subsidence zone, या joshimath को भूस्खलन अवतलन क्षेत्र घोषित किया गया। हिंदी अगर मैं इसको ट्रांसलेट करूं तो कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी। या अगर आप इंडियन एक्सप्रेस को देखेंगे तो joshimath crisis, what is land subsidence and why does it happen, joshimath का संकट, भूधसाव क्या है और क्यों होता है, ऐसा एक और आर्टिकल हमें इलेवेंथ ऑफ जनवरी को देखने को मिलता है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर। और भी बहुत सारे न्यूज़पेपर्स हैं, मैंने यहाँ पर दो मेजर न्यूज़पेपर्स का नाम लिखा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इन दो ही न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ थी, लगभग सारे न्यूज़पेपर्स में ये न्यूज़ थी। हाँ, कोई किसी एस्पेक्ट को कवर कर रहा है, कोई किसी एस्पेक्ट को कवर कर रहा है। हम आज का ये सेशन जो है वो यूपीएससी के एस्पेक्ट से कवर करेंगे कि यूपीएससी में हमारे लिए क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, हमें क्या पता होना चाहिए, क्या हम ऑलरेडी जानते हैं। आप सभी लोग मेरे साथ में इंडियन ज्योग्राफी पढ़ चुके हैं, लगभग जो सारे बच्चे मेरे साथ में अभी जुड़े हुए हैं वो सभी इंडियन ज्योग्राफी किसी न किसी बैच में पढ़ चुके हैं, तो आप लोगों के लिए समझना इजी रहेगा। वरना जो बच्चे अभी इंडियन ज्योग्राफी नहीं पढ़ चुके हैं उनके लिए थोड़ा बहुत ये टफ हो सकता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आएगी, मेन सेंट्रल थ्रस्ट और ऐसे ऐसे कुछ नाम आएंगे जो हम इंडियन ज्योग्राफी में डिस्कस कर चुके होते हैं, तो वो सारी चीज़ें थोड़ी सी रिवाइज अगर जो पढ़ चुके हैं उनके लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, और जो नहीं पढ़ चुके हैं उनको भी मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ पर सर सारी बात, सारी चीज़ें समझ आ सकें। तो आज के सेशन को हम कैसे कवर करेंगे, हम ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारे पॉइंट्स जो हैं, इनको कवर करते हुए चलेंगे। सबसे पहले हम लोकेशन देखेंगे कि joshimath नाम की जगह जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं ये क्या है, किस जगह पर है। दूसरा, क्या चीज़ है ये, मतलब जगह है इतना तो आपको पता ही है, लेकिन इसके बारे में कुछ हिस्टोरिकल पॉइंट्स जैसे आदि शंकराचार्य के चार मठ में से एक मठ ज्योतिर्मठ जिसे कहा जाता है, वो ज्योतिर्मठ यहीं पर स्थित है, वगैरह वगैरह कुछ इसका इंट्रोडक्शन पार्ट जो है वो हम देखेंगे। फिर इसकी जियोलॉजी देखेंगे। जियोलॉजी शब्द का मतलब होता है ज़मीन के नीचे क्या है। जियोलॉजी का बहुत सारे बच्चे मुझसे कई बार पूछते हैं सर ज्योग्राफी जियोलॉजी में क्या डिफरेंस होता है, और मैं उनको कहता हूँ जियोलॉजी में हम ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं सरफेस में। सरफेस हमारी जो सतह है पृथ्वी की वो और उसके अंदर क्या है उसको जानने में ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। तो यहाँ हम इसकी जियोलॉजी देखेंगे, यानी भूगर्भ में क्या है, उस ज़मीन के नीचे क्या है, उसको हम जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ लैंड सबसिडेंस क्या होता है ये भी समझेंगे। हिंदी में जिसको भू अवतलन कहते हैं वो भू अवतलन क्या होता है उसको भी समझेंगे, क्या कारण होते हैं, क्या प्रभाव होते हैं, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। फिर जोशीमठ क्यों डूब रहा है या धस रहा है, नीचे की तरफ धसता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। आपने बहुत सारे वीडियोस अभी अभी रिसेंटली देख लिए होंगे न्यूज़ चैनल्स पर या न्यूज़ पेपर्स में देख लिया होगा कि कैसी दरारें घरों के अंदर आ गई हैं, कैसी सड़कों पर दरारें पड़ गई हैं, ये सब चीज़ें आपने अभी अभी रिसेंटली देखी ही होंगी। तो वो क्यों हो रहा है उसको समझेंगे। उसी के अंदर हम एक कमीशन की भी बात करेंगे, मिश्रा कमीशन जिसने रिपोर्ट सौंपी थी 1976 में, वो क्या कहती है उसको भी समझेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि क्या प्रिवेंशन होना चाहिए अगर ऐसी स्थितियां अभी बनी हैं कि वहाँ ज़मीन धस रही है, घरों में दरारें पड़ रही हैं, तो हमें क्या चीज़ें करनी चाहिए, प्रिवेंटिव मेजर्स हमारे क्या होने चाहिए, निवारक उपाय हमारे क्या होने चाहिए, तत्काल इंस्टेंटली क्या होने चाहिए और लॉन्ग टर्म में क्या होने चाहिए, दीर्घकाल में हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि ऐसी चीज़ों से हम बच सकें। इन सब पॉइंट्स को आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। <clears throat> ओके, चलिए तो स्टार्ट किया जाए सेशन को। अभी तक गुड इवनिंग गुड इवनिंग ही चल रहा है, कहाँ गए थे इतनी देर? चलिए सबसे पहले लोकेशन की बात करते हैं। तो लोकेशन में हम देखेंगे भारत के मानचित्र में अगर आप देखेंगे तो उत्तराखंड नाम का एक राज्य है जो नेपाल और चाइना दोनों का जो हमारा बॉर्डर बनता है उस जगह पर राज्य हमें देखने को मिलता है। अगर आप इंडिया के मैप में देखेंगे तो यहाँ पर नेपाल और यहाँ पर चाइना, इस जगह पर जो राज्य आपको दिखाई देगा that is the Uttarakhand. Uttarakhand राज्य के नाम से हम इसे जानते हैं। पहले इसको उत्तरांचल कहा जाता था, अभी इसका नाम उत्तराखंड है। इस उत्तराखंड के मैप को अगर आप देखेंगे, आपके हाथ में जो भी एटलस है या इंडिया का मैप है, नक्शा लटका हुआ दीवार पर है, तो जो भी मैप है उसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इस मैप के अंदर ये पर्टिकुलर जो मैप मैंने लगा रखा है ये उत्तराखंड का है और उत्तराखंड के चार धाम फेमस है। मैं आपको जब भी इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाता हूँ हम बात करते ही हैं कि उत्तराखंड के चार धाम जो है वो फेमस है, लोग चार धाम की यात्रा के लिए जाते हैं। तो वही चार धाम अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको गंगोत्री दिखाई देगा, यहाँ पर केदारनाथ दिखाई देगा और यहाँ पर बद्रीनाथ दिखाई देगा। इस बद्रीनाथ के थोड़ा सा साउथ में ही इस जगह पर आपको जोशीमठ नाम की जगह देखने को मिलेगी। इस जोशीमठ के बारे में हम बात करने वाले हैं। पर्टिकुलर लोकेशन यहाँ पर है, बद्रीनाथ के साउथ में देखेंगे तो आपको लोकेशन मिल जाएगी जोशीमठ, जहां पर कि अगर आप देखेंगे तो ऋषिकेश बद्रीनाथ जो हाईवे है, ऋषिकेश यहाँ पर है, ऋषिकेश से बद्रीनाथ जाने वाला जो हाईवे है जिसको नेशनल हाईवे नंबर सेवन के नाम से जाना जाता है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात के नाम से जाना जाता है, वो यहाँ से जाता हुआ पास होता हुआ दिखाई देगा। तो जोशीमठ से ही पास होता हुआ गुजरता हुआ हमें ये दिखाई देता है। जोशीमठ काफ़ी एक सुंदर जगह है, मैंने फोटो स्टार्टिंग में ही आपके लिए लगा दिया था, तो आप देख सकते हैं पहाड़ों के अंदर बसा हुआ, कुछ इस तरीके से बसा हुआ काफ़ी सुंदर जगह। ये थोड़ा अभी सर्दियों का फोटो है ये, लेकिन जनरली भी जो है काफ़ी सुंदर हमें ये देखने को मिलता है। चलिए अब इन जोशीमठ के बारे में अगर हम बात करें तो फोटो मैंने आपको दिखाया है, ये तो ऐसी जगह पे आप घूमना जाना चाहेंगे ही चाहेंगे, तो ये अपने आप में एक टूरिस्ट प्लेस है, एक पर्यटक स्थल है। मिल गया ना सबको? चलिए गुड। एटलस में आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। उत्तराखंड का मैप खोलेंगे आराम से मिल जाएगा। और आसपास की जो घूमने लायक जगह हैं जैसे कि औली एक फेमस हिल स्टेशन है, बद्रीनाथ जो कि लोग दर्शन करने के लिए जाते हैं, इसके अलावा फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, valley of flower national park, वहां जाने के लिए, मतलब यहाँ से नॉर्थ में, इस जगह से जोशीमठ से, जोशीमठ से नॉर्थ में जहां भी आपको जाना है इन इन जगहों पर, तो उन सब जगहों पर जाने के लिए जोशीमठ एक हाल्ट स्टेशन है, मतलब रुकने का स्थान है। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा पहाड़ी क्षेत्र स्टार्ट होगा, तो इतनी बड़ी जगह है आपको देखने को नहीं मिलेगी, इतना बड़ा कस्बा या इतना बड़ा शहर इसके आगे बियॉन्ड पहाड़ी क्षेत्र में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एक हाल्ट स्टेशन है, रुकने की जगह है जहां पर लोग रुकते हैं। उसके बाद फिर आगे की तरफ बढ़ते रहते हैं, जहां भी उनको यात्रा करनी, चाहे बद्रीनाथ जाना है, चाहे औली जाना है, चाहे valley of flower national park की तरफ बढ़ना है, नंदा देवी की तरफ बढ़ना है, जहां भी बढ़ना है, यहाँ से होकर के गुजरते हुए जाते हुए हमें ये दिखाई देते हैं। इसी में अगर हम बात करें तो जो आदि गुरु शंकराचार्य आठवीं शताब्दी में जो चार मठ बनाते हैं, चार मठों की स्थापना करते हैं, उन चार मठों को अगर आप देखेंगे तो उनमें से एक मठ आपको यहीं देखने को मिलेगा, यहीं जिसको हम ज्योतिर्मठ के नाम से जानते हैं, वो ज्योतिर्मठ आपको इसी जोशी मठ नाम की जगह पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा सर बाकी और तीन कौन-कौन से मठ उन्होंने स्थापित किए थे। एक द्वारिका में मठ स्थापित किया था which is known as Sharda Math, Sharda Math के नाम से इसे जाना जाता है। एक जगन्नाथपुरी उड़ीसा में स्थापित किया गया था जिसे गोवर्धन मठ के नाम से जाना जाता है। एक श्रृंगेरी कर्नाटका के अंदर श्रृंगेरी पीठ के नाम से जाना जाता है। और एक पांचवा मठ और देखने को मिलता है जो रामेश्वरम में हमें देखने को मिलता है। बट जो चार मेजर मठ हैं वो चार मेजर मठ हमें ये इस प्रकार से देखने को मिलते हैं और उनमें से एक मठ यही जोशी मठ है। ज्योतिर्मठ है वैसे वो, बट ज्योतिर्मठ का अपभ्रंश होते होते जोशी मठ शब्द जो है वो अपने आप में प्रचलित हो गया है। ओके, अच्छा, अभी एक बच्चे को नहीं मिला है। जोशीमठ कहाँ है सर? अरे अभी अभी लोकेशन दिखा दी, कहाँ रह गए थे आप? तो ये चार मठ जो आदि गुरु शंकराचार्य के द्वारा स्थापित किए गए थे उनमें से एक मठ हमें ये देखने को मिलता है। आगे अगर हम बात करें तो यहीं पर इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए भी ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट लोकेशन बन जाती है, क्योंकि आर्मी की जो कंटेनमेंट है, छावनी जिसे हम कहते हैं, वो कंटेनमेंट या छावनी भी यहाँ हमें देखने को मिलती है। तो हम स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस अगर बात करें, रणनीतिक महत्व की बात करें, तो वो भी अच्छा खासा हमें देखने को मिलता है। पास ही चाइना का बॉर्डर है। लोकेशन फिर से अगर मैं दिखाऊं आपको तो पास ही चाइना और नेपाल दोनों का बॉर्डर है। ये देखिए आगे चाइना आ गया है, इस तरफ नेपाल आ गया है, तो चाइना और नेपाल दोनों बॉर्डर्स हमारे पास पास में है इस पर्टिकुलर लोकेशन से। तो डेफिनेटली स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस, रणनीतिक महत्व इस जगह का ज़्यादा हमें देखने को मिलता है, इसलिए वजह से यहाँ पर आर्मी की छावनी या कंटेनमेंट देखने को हमें मिलता है। अब बात करते हैं जियोलॉजी की, मतलब जमीन के नीचे क्या है सर, ऐसा क्या है जिसकी वजह से ये सब कुछ चल रहा है। जमीन के नीचे के मामला पता चलेगा तभी तो हम कुछ जान पाएंगे। देखिए ऐसा नहीं है कि जोशीमठ में ये जो घटना अभी देखने को मिली है ये पहली बार देखने को मिली है, 2021 में भी हुई थी, 1976 में भी हुई थी। तो 1976 में जब हुई तो एक कमीशन बनाया गया which is known as Mishra commission, Mishra आयोग बनाया गया, और उस मिश्रा कमीशन ने अपनी जो रिपोर्ट सौंपी 1976 में, उसमें साफ-साफ बताया है कि ये एक एंशिएंट लैंडस्लाइड पर लोकेटेड है। यानी ये जो जोशीमठ नाम की जगह है ये एक पुराने भूस्खलन के नीचे स्थित है। अभी मैं डायग्राम बना करके सब कुछ समझाऊंगा, पहले थोड़ा देख लेते हैं। तो एंशिएंट लैंडस्लाइड पर स्थित है और ये एक मोटी लेयर है, जो मटेरियल गिरा है लैंडस्लाइड के रूप में, उसकी एक मोटी परत के रूप में हम इसको देख रहे हैं, एक मोटी लेयर के रूप में, थिक लेयर के रूप में हम इसको देख रहे हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हिमालयाज जो हैं वो ऑलरेडी आप जानते हैं कि इंडियन पेनिनसुलर प्लेट, भारतीय प्रायद्वीपीय प्लेट जो है हमारी यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है। अभी भी ये जो कन्वर्जेंस है ये अभी भी चल रहा है और इसके चलते हुए यहाँ पर भूकंप, अर्थक्वेक्स बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलते रहते हैं, हम आए दिन देखते रहते हैं। वैसा अगर हम अर्थक्वेक के जो सिस्मिक जोन्स होते हैं, भूकंप प्रभावित क्षेत्र होते हैं, उनकी जो कैटेगरीज बनाते हैं, उनमें जो सबसे तगड़ी कैटेगरी होती है जोन फाइव जिसे हम कहते हैं, उस जोन फाइव के अंतर्गत ये एरिया भी आता है। जोशीमठ और उसके आसपास का जो क्षेत्र है, उत्तराखंड का चमोली डिस्ट्रिक्ट है, वो पूरा क्षेत्र जोन फाइव के अंतर्गत आता हुआ हमें दिखाई देता है। यानी भूकंप के चांसेस भी पूरे हैं। क्या अभी यहाँ पे भूकंप आ रहा है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है? आगे बात करेंगे, अभी अभी हम समझ रहे हैं यहाँ पे है क्या है, अभी थोड़ी देर में आगे बात करते हैं कि क्या है। इसके अलावा ये जोशीमठ जो है वो फॉल्ट लाइंस के भी बहुत पास में है। कौन कौन सी फॉल्ट लाइन के पास में है अगर हम देखें तो वैक्रिता थ्रस्ट जो है उसके पास में ही है। इसके अलावा मेन सेंट्रल थ्रस्ट जो है उसके पास में है, पांडुकेश्वर थ्रस्ट जो है उसके भी पास में है। मतलब कुछ ऐसा है, आप इंडियन ज्योग्राफी पढ़ ही चुके हैं, आप जानते हैं कि ये ग्रेट हिमालय है, महान हिमालय या बृहद हिमालय जिसे हम कहते हैं। ये मिडिल हिमालय या लेसर हिमालय या हिंदी में मध्य हिमालय, लघु हिमालय के नाम से हम जिसे जानते हैं, वो वाला हिमालय ये है जो कि अलग अलग टुकड़ों में हमें देखने को मिलता है। पीर पंजाल, धौलाधर, कुमाऊं, नागटिब्बा, ऐसी ऐसी श्रेणियां हमें देखने को मिलती है। उन दोनों के बीच में जो थ्रस्ट है, जो फॉल्ट लाइन है, जो भ्रंश रेखा है, उसे हम मेन सेंट्रल थ्रस्ट के नाम से जानते हैं। हिंदी में भी यही नाम लेते हैं हम, मेन सेंट्रल थ्रस्ट। पढ़ा था हमने, याद आ रहा है कुछ ऐसा? हमने पूरे पिछले जन्म में कुछ ऐसा ऐसा किया था, ऐसा कुछ याद आ रहा है? हम्म, याद आ रहा है ना? तो ये मेन सेंट्रल थ्रस्ट, अगर मैं इसी पार्ट को थोड़ा जूम करके बनाऊं तो ये ग्रेट हिमालय, ये मेन सेंट्रल थ्रस्ट वाला एरिया, और फिर ये middle Himalaya, this is the middle Himalaya, this is the great Himalaya, महान हिमालय, और ये बृहद हिमालय, सॉरी मध्य हिमालय। इन दोनों के बीच में यहाँ कभी एंशिएंट टाइम में लैंडस्लाइड हुआ होगा, भूस्खलन जिसको कहते हैं। लैंडस्लाइड या भूस्खलन का मतलब होता है जमीन थोड़ी देर के लिए किसी भी कारण से कांपती है या चट्टाने जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से, पानी की वजह से, हमारी किसी एक्टिविटी की वजह से आकर के गिर जाती है। एक साथ बहुत सारा मलबा आकर के किसी एक पर्टिकुलर जगह पर गिर जाता है। ये एक किसी पर्टिकुलर लोकेशन पर होता है। आप उससे आठ दस किलोमीटर, पाँच दस किलोमीटर आगे पीछे देखेंगे तो ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पर मास वास्टिंग आपने पढ़ा ही होगा, तो उसके अंदर हम पढ़ देखते हैं कि बहुत सारा मटेरियल जो है वो एक साथ आकर के गिर जाता है। दैट इज द लैंडस्लाइड, या हिंदी में हम उसे कहते हैं भूस्खलन। और वैसा मटेरियल अलग होकर के यहाँ पर आकर के इकट्ठा हुआ है जिस जगह पर ये, क्योंकि ऐसा लग रहा है आपको कि ये एक फ्लैट एरिया है, इस फ्लैट एरिया में आकर के बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा हो गया, तो ढाल, जो ढाल आपको दिखाई दे रहा है वो ऐसा है, और इसके ऊपर आकर के मटेरियल ऐसा इकट्ठा हो गया तो आपको एक फ्लैट एरिया दिखाई दे रहा है, सपाट सतह दिखाई दे रही है, समतल जगह दिखाई दे रही है, लेकिन वो वास्तव में क्या है, ऊपर से गिरा हुआ मटेरियल है जो पहले कभी गिरा था, उसकी एग्जैक्ट हिस्ट्री हमें नहीं पता है कि कब गिरा था, लेकिन हाँ ह्यूमन सिविलाइजेशन, मानव सभ्यता से भी पहले की बात है ये। जब से हम ह्यूमंस यहाँ पर सेटल हुए हैं, डेवलप हुए हैं, उससे पहले की बात ये चल रही है। तो उस समय पर यहाँ पर मटेरियल आकर के इकट्ठा हुआ है, ये एक प्लेन एरिया जैसा हमें देखने को मिल रहा है, और अब इसकी एक मोटी परत यहाँ पर जम चुकी है, जिसकी वजह से, क्योंकि ये सपाट जगह है तो लोग रहने के लिए सपाट जगहों को पहले ढूंढते हैं, तो यहाँ पर सेटलमेंट हमें देखने को मिल रहा है, लोगों का निवास जो है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जगह उतनी ज़्यादा सेफ नहीं है। आप मिट्टी के ढेले पर जाकर के रहोगे तो मिट्टी का ढेला कभी भी ढह सकता है, कभी भी खिसक सकता है, पानी की वजह से खिसक सकता है, थोड़ा बहुत ऐसे ही भुरभुरा करके खिसक सकता है। तो वैसी स्थिति यहाँ पर बन रही है। ये 1976 में भी बनी थी, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि अभी अभी रिसर्च हुई है सर, चार दिन पहले तो घटना हुई है, आप इतनी सारी रिसर्च भी लेकर के आ गए। ये 1976 में भी घटना हुई थी और पूरा एक कमीशन बनाया गया भारत सरकार के द्वारा, और उस कमीशन ने रिपोर्ट में बताया है कि ऐसी ऐसी कहानी यहाँ पर हुई है। इसके अलावा पड़ोस में मेन सेंट्रल थ्रस्ट है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट जो है वो इसके बिल्कुल पड़ोस में है। इस जगह पर जहां अभी आप देख रहे हैं, लोकेशन अगर मैं देखूं, जिस joshimath को अभी आप देख रहे हैं, ये joshimath को आप देख रहे हैं, मेन सेंट्रल थ्रस्ट इसके दक्षिण से होकर के, साउथ से होकर के गुजर रहा है। तो मेन सेंट्रल थ्रस्ट में क्या होता है, थ्रस्ट में हम जानते हैं कुछ ऐसी कहानी होती है, ऐसी कहानी होती है, फॉल्ट क्रिएट हो जाता है। जब कंप्रेशनल फोर्सेस बहुत ज़्यादा होते हैं, संपीड़न बल बहुत ज़्यादा होते हैं, तो मटेरियल जो अपनी लेयर्स हैं उनको तोड़ देता है। ये जो परतें हैं, जो कनेक्टिविटी, जो जुड़ाव है इन चट्टानों के बीच में या परतों के बीच में, वो टूट जाता है। और अगर ये इस तरीके से है तो थोड़ा सा खिसक जाता है। ये खिसकने की वजह से जो दरार क्रिएट हुई है उसे ही हम फॉल्ट लाइन या भ्रंश रेखा के रूप में देखते हैं। हम पहले पढ़ चुके हैं ये सब, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जा रहा हूँ, बट इसे ही हम फॉल्ट लाइन या भ्रंश रेखा के रूप में देखते हैं। और यही भ्रंश रेखा जो है यहाँ पर इसके अलग-अलग नाम है, और जो बड़ी ऐसी भ्रंश रेखा है, फॉल्ट लाइन है, उसको हम मेन सेंट्रल थ्रस्ट के नाम से देखते हैं, एमसीटी के नाम से देखते हैं। और एमसीटी इसके बिल्कुल पास में, joshimath के बिल्कुल पास में, साउथ से होकर के गुजर रहा है। यानी भूकंप के दृष्टिकोण से अगर हम बात करें तो भी ये बहुत एक्टिव रीजन है, बहुत ज़्यादा सक्रिय क्षेत्र है, भूकंप यहाँ बहुत ज़्यादा आ सकते हैं। दूसरा, ये अगर भूकंप थोड़े से भी आते हैं तो ये खिसक करके और इस मेन सेंट्रल थ्रस्ट वाले एरिया में जाकर के गिरने की कोशिश करेगा। ये जो मलबा यहाँ पर टिका हुआ है, जो कई हजारों सालों से टिका हुआ है, वो अब और आगे खिसकने की कोशिश करेगा। वो भूकंप की वजह से हो सकता है, पानी की वजह से हो सकता है, पानी बहा करके ले जा सकता है इसको। बहुत ज़्यादा आप कंस्ट्रक्शन वर्क करेंगे, अभी हम आगे रीजंस देखेंगे तो रीजंस में यही पता चलेगा कि यही सारी गतिविधियां हैं, ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, जिनकी वजह से ऐसा हमें देखने को मिल रहा है, राइट। तो यहाँ तक की कहानी क्लियर होगी कि यहाँ ऐसा क्या हो रहा है जिसकी वजह से हम इसे इतना ज़्यादा दरारें वरारें देखने को मिल रही है, क्योंकि इसकी जियोलॉजी, नीचे की ज़मीन के नीचे की जो हालत है वो कुछ ऐसी है कि मलबा पड़ा हुआ है यहाँ पर, जिसकी एक मोटी परत है, थिक लेयर यहाँ पर जमी हुई है और वो एमसीटी के बिल्कुल पास में है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि लैंड सब्सिडेंस क्या होता है। एक और टर्म हमने देखा अभी अभी रिसेंटली, हमने इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज़ देखी, उसमें सबसे ऊपर ही टाइटल यही था, लैंड सब्सिडेंस। अब ये लैंड सब्सिडेंस क्या होता है, भू अवतलन क्या होता है। अगर ये कोई सरफेस है, सतह है, जिसका साइड व्यू हम देख रहे हैं, इसमें किसी कारण से कोई क्षेत्र, कोई हिस्सा, मान लेते हैं इतना इतना हिस्सा नीचे की तरफ चला जाए, ये पूरा का पूरा पार्ट नीचे की तरफ चला जाए, इसे ही हम कहते हैं लैंड सब्सिडेंस या हिंदी में कहते हैं भू अवतलन। अगर आपको याद हो तो हमने ऐसी कुछ कहानियां पहले भी पढ़ी है। हमने जब छत्तीसगढ़ बेसिन पढ़ा था तब भी हमने कुछ ऐसा पढ़ा था कि वो अंदर धंसा हुआ भाग है। जब हमने मालदा गैप की बात करी थी, राजमहल गारो गैप या मालदा गैप की बात करी थी, इंडियन ज्योग्राफी जब हम पढ़ रहे थे, वहां पर भी हमने यही कहानी पढ़ी थी। वो लैंड सब्सिडेंस के एग्जाम्पल हैं, भू अवतलन के एग्जाम्पल हैं, और भू अवतलन जो है वो इस तरीके से होते आए हैं, जगह जगह पर, अलग अलग जगहों पर हमें ऐसे भू अवतलन देखने को मिलते रहे हैं। कारण क्या हो सकते हैं सर ऐसे भू अवतलन होने के?
एक्सेसिव एक्सट्रैक्शन ऑफ वाटर और मिनरल्स, आप बहुत ज़्यादा मात्रा में सतह के नीचे से पानी अगर खींच करके निकालेंगे तो सतह के नीचे जो एक्वीफर्स होते हैं, सरफेस के नीचे, सतह के नीचे जो जलभृत होते हैं, पानी जो भरा होता है, जिनको हम कुओं के द्वारा या ट्यूबवेल्स के द्वारा निकाल लेते हैं, जिनको हम एक्वीफर्स या हिंदी में जलभृत के नाम से जानते हैं, ये जलभृत या एक्वीफर्स अगर आप बहुत ज़्यादा खाली करते जाएंगे तो नीचे सिर्फ और सिर्फ हवा बचेगी। फिर वो जो वजन है ऊपर, इतना सारा जो वजन है इन लेयर्स का, परतों का, उसको उठाने के लिए नीचे कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ और सिर्फ हवा बचेगी। तो ये हिस्सा कभी भी अंदर की तरफ धंस सकता है, ये एक कारण हो सकता है। दूसरा कारण हो सकता है आप बहुत ज़्यादा माइनिंग कर रहे हैं, मिनरल्स निकाल रहे हैं, अंदर से कोयला मिला है आपको, मेटल्स मिले हैं कोई, तो आप माइनिंग कर करके निकाल रहे हैं तो भी अंदर से खोखला कर रहे हैं, उसको होलो बना रहे हैं, और खोखला हो जाएगा तो एक ना एक दिन तो अंदर धंस करके ऊपर वाली परत गिरेगी नीचे की तरफ और ये पार्ट अंदर की तरफ धंस जाएगा, ये भी एक कारण हो सकता है। इसके अलावा सॉइल कॉम्पैक्शन, आसपास की जो मिट्टी है वो सिकुड़ रही हो। आपने कई बार देखा होगा मिट्टी जो है अगर सिकुड़ती है, सिकुड़ने, जैसे हम मिट्टी में पानी डालते हैं, पानी डालने के बाद जब वो आ, सिकुड़ जाती, बंद जाती है, तो उसके अंदर बहुत सारी दरारें हमें देखने को मिलती हैं। तो सॉइल कॉम्पैक्शन होगा, मिट्टी जो है पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन की वजह से वो जो है सिकुड़ जाएगा। अगर वो सिकुड़ गया तो फिर क्या हो जाएगा, वहां पर सिकुड़ने की वजह से बीच बीच में गैप क्रिएट होंगे, गैप क्रिएट होंगे तो ऊपर की परत धंस करके अंदर की तरफ घुस सकती है। आपने कई बार देखा होगा ना, लोग घर बनाते हैं, मिट्टी डालते हैं, नीचे फर्श बनाने के लिए मिट्टी डालते हैं, अच्छे से उसकी सोलिंग जो है वो नहीं हुई होती है तो फिर दरारें पड़ जाती है, नीचे ज़मीन के फर्श के ऊपर दरारें पड़ जाती है, वो अंदर की तरफ धंस जाता है। तो उसको बहुत अच्छे से सॉइल जो है, सॉइल की प्रॉपर्टी है कि वो कॉम्पैक्शन करती है, सिकुड़ती है, तो वो सॉइल कॉम्पैक्शन की वजह से भी ऐसी स्थितियां हमें देखने को मिल सकती है। या फिर अर्थ का क्रस्ट, जो टेक्टोनिक मोशन है, प्लेट्स का मूवमेंट जो चलता रहता है, विवर्तनिकी जो चलती रहती है प्लेटों की, उसके तहत कोई प्लेट्स मूवमेंट कर रही हो, जैसे पर्टिकुलर यहाँ जो हमारा केस है वहाँ पर इंडियन पेनिनसुलर प्लेट जो है वो हमारी जो यूरेशियन प्लेट है उससे जाकर के टकरा रही है और टकराने के बाद में सब्सिडेंस देखने को मिल रहा है, अंदर अवतलन देखने को मिल रहा है, और इस तरफ हिमालयाज जो है वो राइज करते हुए एक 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 लेयर बनती हुई दिखाई दे रही है। हम ये सारी चीज़ें प्रोसेस डिटेल में पढ़ चुके हैं, तो वो वाली स्थिति भी यहाँ पर हो सकती है। इन किन्हीं भी कारणों से हमें लैंड सब्सिडेंस देखने को मिल सकता है, भू अवतलन देखने को मिल सकता है, यानी भूमि का हिस्सा जो आज आपको ऊपर दिखाई दे रहा है वो अंदर की तरफ धंसता हुआ दिखाई दे सकता है। क्या इफेक्ट होंगे अगर आसपास बिल्डिंग्स हैं, रोड्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपने बना रखा है, ब्रिज जो आपने बना रखा है, वो सारे के सारे गिर सकते हैं, टूट सकते हैं, ऐसी स्थिति हमें देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर जो नदियां हैं वहां पर जो नदियां फ्लो कर रही है वो एकदम से जिस प्लेन में फ्लो कर रही है वो प्लेन ही अंदर की तरफ धंस जाएगा तो पानी बहुत तेजी से फ्लो करने लग जाएगा, जिसकी वजह से फ्लड्स की या बाढ़ की स्थितियां भी हमें देखने को मिल सकती हैं। तो ऐसे कुछ कारण और ऐसे कुछ प्रभाव हमें लैंड सब्सिडेंस के देखने को मिल जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये सब कारण तो हमने देख लिया, लैंड सब्सिडेंस क्या होता है हमने थोड़े बेसिक बेसिक चीज़ें सारी डिस्कस कर ली, जोशीमठ की लोकेशन भी देख ली, एमसीटी के पास में है ये भी हमने देख लिया, कैसे बना था, उसकी जियोलॉजी कैसी है, अंदर से क्या स्थिति है वो भी देख ली। लेकिन अभी क्या हो रहा है जिसकी वजह से ये जोशीमठ में दरारें पड़ रही है, ये sinking की स्थिति क्यों आ रही है, ये धसाव की स्थिति अभी क्यों आ रही है। देखिए, सबसे पहली चीज 1976 मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट जो हमें बताती है कारण, ये साइट जो है वो एंशिएंट लैंडस्लाइड वाली साइट है, यानी यहाँ पर पहले धसाव हुआ है, लैंडस्लाइड जो है वो आकर के गिरा है, मलबा बहुत सारा इकट्ठा हुआ है और आपको अभी ये भले ही समतल या प्लेन देखने को मिल रहा हो, लेकिन ये वास्तव में कोई प्लेन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ ऊपर से आकर के धस करके नीचे गिरा हुआ मटीरियल है जो कभी भी स्लाइड कर सकता है, आगे की तरफ खिसक सकता है। इसके अलावा आसपास जो नदियां बह रही है, हमने पंच प्रयाग पढ़े थे, अलकनंदा, धौली गंगा, ऐसे कुछ प्रयाग जो है, नंद प्रयाग, विष्णु प्रयाग, रुद्र प्रयाग, ऐसे प्रयाग हमने पढ़े थे जब हम ड्रेनेज सिस्टम पढ़ रहे थे। तो उसके अंदर यहाँ पर अलकनंदा और धौली गंगा, ये दो स्ट्रीम्स जो हैं वो आती हुई हमें दिखाई देती हैं। अगर हम मैप पर चलें, बद्रीनाथ की तरफ से आती हुई जो धारा आपको दिखाई दे रही है दैट इज अलकनंदा, और इधर से जो आती हुई एक और धारा आपको दिखाई दे रही है दैट इज धौली गंगा। तो धौली गंगा अलकनंदा दोनों जोशीमठ के पास से होकर के गुजर रही हैं। अगर पानी किसी जगह पर फ्लो करेगा, एक मिट्टी का ढेला है, इसके पास से होकर के पानी फ्लो कर रहा है और वो भी दो धाराएं, दो स्ट्रीम्स जो हैं वो फ्लो कर रही है, तो डेफिनेटली इस मिट्टी का क्या करेंगे, बहा करके साथ में ले जाएंगे, इरोजन कर करके, कटाव कर करके, अपरदन कर करके साथ में बहा करके ले जाएंगी। थोड़ी आज ले जाएगी, थोड़ी कल ले जाएगी, 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल, कंटिन्यूस प्रोसेस चलता रहेगा, क्योंकि पानी कंटिन्यूसली उतर रहा है इन सारे ग्लेशियर्स से, हमेशा पानी बहता रहता है, तो वो कंटिन्यूस इरोजन करता रहेगा, लगातार अपरदन करता रहेगा, और उस लगातार अपरदन कंटिन्यूस इरोजन के चलते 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 क्या होने लगेगा, धीरे धीरे जो ढेला है ये कमजोर होने लगा, वीक होने लगेगा। तो एक तो ये कारण है जिसकी वजह से जोशीमठ यहाँ पर कमजोर होता जा रहा है और उसके अंदर दरारें हमें पैदा होती हुई दिखाई दे रही है। दूसरा, यहाँ की टोपोग्राफी जो है वो कुछ ऐसी है, स्थलाकृति कैसी है, हम अभी जियोलॉजी में देख करके आए हैं कि ये सॉफ्ट रॉक्स से मिलकर के बनी हुई एक क्षेत्र है, मुलायम चट्टाने हैं जो ऊपर से ढह करके गिरी हैं, आपस में उनकी कनेक्टिविटी नहीं है, आपस में जुड़ी हुई नहीं है। एक चट्टान, एक पत्थर जो होता है ना, वो पत्थर अपने आप में काफी मजबूत होता है, लेकिन उस पत्थर को पीस करके चूरा बना करके आप डाल दो वहां पर, अब उसमें वो मजबूती नहीं रही। तो ये अपने आप में रॉक्स नहीं है, अपने आप में चट्टाने नहीं है, तो ऊपर से गिरा हुआ मलबा है जो वहां पर आकर के इकट्ठा हुआ है। तो अगर वो मलबा वहां पर आकर के गिरा है तो उसमें वो मजबूती नहीं है जो आप किन्हीं चट्टानों से एक्सपेक्ट करते हैं, जो किसी माउंटेन से एक्सपेक्ट करते हैं, वैसी मजबूती यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। इसके अलावा यहाँ बहुत सारे मोरेन्स भी हैं। मोरेन याद करो क्या होते हैं, हमने पढ़ा है इनके बारे में भी। ग्लेशियर्स जो होते हैं, कॉन्सेप्टर बैच वाले बच्चों को मैंने पढ़ाया है, ग्लेशियर जो होते हैं, हिमनद जो होते हैं, वो अपने साथ में बहुत सारा मटेरियल बहा करके लाते हैं। वो इतना बड़ा बर्फ का टुकड़ा है, वो घूमता फिरता जाता रहता है, जाते जाते वो अपने साथ में बहुत सारा मटेरियल, बहुत सारा पदार्थ जो है उसका इरोजन करके, अपरदन करके साथ में बहा करके ले जाता है, नीचे की तरफ फ्लो करता हुआ जाता है। नीचे की तरफ एक टेम्परेचर ऐसा आएगा जब वो ग्लेशियर तो मेल्ट हो जाएगा, लेकिन वो मटेरियल वहीं छूट जाएगा। वो जो ग्लेशियर के द्वारा लाए हुए मटेरियल, डिपॉजिटेड मटेरियल वहाँ पर इकट्ठे होते हैं, उन्हें हम मोरेन्स के नाम से जानते हैं। ऐसे मोरेन्स हमें वर्ल्ड वाइड बहुत सारी जगहों पर देखने को मिलते हैं। तो वो मोरेन्स जो हैं वो यहाँ हमें देखने को मिलते हैं। अब ये सब कुछ जो है वो मिट्टी वाला मामला है, मतलब ना तो चट्टाने हैं यहाँ पर, कठोर चट्टाने ही नहीं, हार्ड रॉक्स है ही नहीं, मिट्टी वाला मामला है। और इस मिट्टी वाले मामले के होने के बावजूद यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा ब्रिज बनाए जा रहे हैं, ऊपर नेशनल हाईवे ले जाना है साहब, बद्रीनाथ तक नेशनल हाईवे ले जाना है, नेशनल हाईवे को चौड़ा करना है, हम चौड़ा कर रहे हैं और ज़्यादा हैवी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, आसपास में डैम्स बना रहे हैं, बहुत सारे बांध बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन पर कंस्ट्रक्शन किए जा रहे हैं, जबकि वो रॉक्स है ही नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ ऊपर से गिरी हुई मिट्टी है, मलबा है। उस मलबे के ऊपर आप इतना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन करेंगे तो वो मलबा जो है वो भुरभुरा कर गिरेगा, नीचे की तरफ बह करके जाएगा। और जब नीचे देखोगे तो नीचे से नदियां और ज़्यादा इरोजन कर रही है। अभी हमने एक स्थिति ये भी देखी है कि रिवर्स जो उतर रही है यहाँ पर, अलकनंदा, धौली गंगा, ये सब नदियां यहाँ पर और ज़्यादा इरोजन कर रही है, अपरदन कर रही है। तो वैसी स्थिति में ये मिट्टी, मलबा बहुत आसानी से फ्लो करता हुआ आपको दिखाई देगा। और ये ही कारण है जिनकी वजह से यहाँ पर हमें ये धसाव की स्थितियाँ, ये दरारें पड़ना, ये सब कुछ स्थितियाँ जो हैं वो देखने को मिल रही है। और ये सिस्मिकली एक्टिव एरिया भी है, भूकंप प्रभावित क्षेत्र भी है। अभी तक हालांकि कोई भूकंप देखने को अभी तक नहीं मिला है, लेकिन एक भूकंप और आया ना तो joshimath की हालतें और ज़्यादा खराब हो जाएंगी, वो और ज़्यादा तेजी से मलबा जो है वो नीचे की तरफ फ्लो करने लग जाएगा। तो ये सारे कारण हैं जिनकी वजह से हमें joshimath में ये सारी स्थितियां देखने को मिल रही हैं। I think अब आपको कहानी क्लियर होगी कि क्या वहां पर हुआ है जिसकी वजह से ये सारी स्थितियां यहाँ पर बन रही हैं। राइट, गुड, ओके। चलिए अब बात कर लेते हैं कि क्या होना चाहिए सर, अगर ऐसी स्थितियां बनी है तो हमें वहां पर क्या करना चाहिए। मान लीजिए आप वहां पर डीएम होते, अभी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते, वहां पर आपकी अपॉइंटिंग अपॉइंटेड होते, आप वहां पर पोस्टिंग होती है आपकी, तो आप क्या करते वहां पर, क्या होना चाहिए ये भी तो हमें पता होना चाहिए ना। तो अगर हम इमीडिएटली बात करें, तत्कालिक रूप से बात करें, तो जितने भी लोग हैं, सबसे पहले जान को बचाओ, तो जितने भी लोग वहां पर हैं उनको किसी सुरक्षित स्थान पर ले जाया जाए, जो कि हम देख रहे हैं बार बार न्यूज़ में दिखाया जा रहा है कि इतने लोगों को यहाँ से ट्रांसफर कर रहे हैं, उतने लोगों को यहाँ से ट्रांसफर कर रहे हैं। ऐसे हमें फैक्ट्स डेटा जो है वो भी न्यूज़पेपर्स में देखने को मिल रहा है कि इतने परिवारों को यहाँ शिफ्ट किया गया, उतने परिवारों को इधर ले जाया गया है।
ऑल दोज थिंग्स, वो सारी चीज़ें की जानी चाहिए ताकि लोगों की ज़िंदगी, लोगों की जान बचाई जा सके। पहला काम हमें ये करना होगा। दूसरा, जो एक्सपर्ट हैं इस मामलों के, जो विशेषज्ञ हैं इन चीज़ों के, उनका कहना है कि यहाँ होने वाला जितना भी डेवलपमेंट वर्क है, खासतौर से कंस्ट्रक्शन वर्क है, निर्माण कार्य जितना भी चल रहा है, जितने भी डैम्स यहाँ पर ऑपरेट किए जा रहे हैं, जितने भी बांध यहाँ पर चलाए जा रहे हैं, उन सब का काम इमीडिएटली रोक दिया जाए, तत्कालिक रूप से इसको रोक लिया जाए, तुरंत प्रभाव से इसको रोक दिया जाए, ताकि आगे की स्थितियां और ना बिगड़े, जैसी है वैसी ही बनी रहे, इससे ज़्यादा स्थितियां और बिगड़ने वाली हमें ना दिखाई दें। तो ये चीज़ें जो हैं वो की जानी चाहिए, ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है। अब लॉन्ग टर्म में क्या किया जाना चाहिए, लंबे समय में इसको वापस रहने के लायक अगर हमें बनाना है तो हम क्या चीज़ें कर सकते हैं। पहली चीज़, टाउन की जो प्लानिंग है, टाउन प्लानिंग का मतलब होता है ये शहर जो बसाया जाएगा यहाँ पर, ये किस प्रकार से बसना चाहिए, इसका ड्रेनेज किस प्रकार से होना चाहिए, ड्रेनेज की भी, ड्रेनेज और सीवियर जो है उनकी प्लानिंग फिर से करनी होगी, पानी कैसे निकल करके जाएगा जिससे कि इस मलबे का नुकसान कम से कम हो। ये मलबा पानी के साथ बह करके जा रहा है, जिसकी वजह से इसके अंदर दरारें पड़ती हुई, इसके अंदर क्रैक्स पैदा होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ड्रेनेज को रीडिफाइन करना पड़ेगा या फिर से प्लान करना पड़ेगा।